नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और टी बिजनेस के अगले वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग डिस्कशन करेंगे दोस्तों टी स्टॉल चाय पर। जो टी स्टॉल के लिए जो ब्लेंड तैयार किया जाता है उसमें क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, इस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे, कैसे वो तैयार होता है। और आज हम लोग एक टी का विश्लेषण भी करेंगे, टी स्टॉल टी का विश्लेषण भी करेंगे। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप टी ट्रेनिंग कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी तीन दिन की ट्रेनिंग हमारी जो है लाइव ट्रेनिंग अभी शुरू हो रही है। तो अगर आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर लीजिए और अपने, अपने लिए जो है सीट बुक कर लीजिए। आप उसमें पार्टिसिपेंट बन सकते हैं और जान सकते हैं, टी बिजनेस को गहराइयों से जान सकते हैं, अच्छे से उसे नॉलेज ले सकते हैं और अपना बिजनेस जो है आप शुरू कर सकते हैं। टी बिजनेस के अंदर आप पदार्पण कर सकते हैं। और अगर आप ऑलरेडी टी बिजनेस कर रहे हैं तो उसे एक ऊंचाइयों तक ले जा सकते हैं, कैसे आप जो है और ज़्यादा सफलताएँ प्राप्त कर सकते हैं, ये सब कुछ जान सकते हैं आप। और इसमें जो जो टॉपिक्स रहेंगे वो हम लोग इस डिस्कशन के बाद डिस्कस करेंगे। जो अभी हम लोग ब्लेंड का डिस्कशन करेंगे उसके बाद हम लोग इन क्या क्या टॉपिक्स हम लोग कवर करेंगे टी ट्रेनिंग के अंदर, वो हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो अभी हम लोग जो है Tea Stall Special जो ब्लेंड होता है उसका डिस्कशन करते हैं। देखिए दोस्तों, हर एक ब्लेंड की कुछ विशेषताएं होती हैं, कुछ विशेषताएं होती हैं, उसकी क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है, उस पर्टिकुलर सेगमेंट की, उस पर्टिकुलर सेक्टर की क्या रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग ही ब्लेंड तैयार किया जाता है। ब्लेंड, ब्लेंडिंग जो है मैं हमेशा कहता हूँ एक आर्ट है, एक साइंस है, एक कला है दोस्तों। ये कोई जस्ट मिक्सिंग ब्लेंडिंग नहीं है कि कुछ भी आप मिक्स कर दीजिए वो ब्लेंडिंग हो गया। ये बेस्ट लीफ चूज़ करने की एक कला है जो कि बहुत सी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो ब्लेंडिंग की जाती है, काफ़ी सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए ब्लेंडिंग की जाती है। इसी तरीके से अभी हम लोग थोड़ा सा जानते हैं कि अगर टी स्टॉल टी बनानी है तो हमें क्या-क्या विशेषताएं उस ब्लेंड के अंदर होनी चाहिए। उसके अंदर विशेषता ये होनी चाहिए कि टी स्टॉल ओनर चाहता है कि उसकी रिक्वायरमेंट है कि उसे गैस कम लगे, उसका गैस कम जले, उसकी एनर्जी कम लगे और जल्दी आउटपुट आए, यानी कि चाय थोड़ा जल्दी पके, थोड़ा जल्दी कलर आए, उसके अंदर थोड़ा कड़क हो, रेडिश कलर हो, तो ये सारी विशेषताएं उसे चाहिए। तो यही हमारे जो ब्लेंडर हैं उन्होंने जो है इसे ब्लेंड किया, क्वालिफाइड ब्लेंडर हैं जिन्होंने इसे ब्लेंड किया, ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए। तो अभी हम लोग जानते हैं, थोड़ा सा इधर देखते हैं, विश्लेषण करते हैं। देखिए सबसे पहले अपीयरेंस देखते हैं। अगर हम इसकी अपीयरेंस देखें तो बहुत ही जो है एक्सेप्टेबल अपीयरेंस है, बहुत ही देखिए ब्लैकिश अपीयरेंस है इसका, बहुत ही अच्छी कटिंग्स है लीफ की और शानदार जो है। देखिए आप जब अपीयरेंस देखते हैं तो अपीयरेंस देखते ही पता चल जाता है कि ये क्वालिफाइड ब्लेंडर के द्वारा जो है ब्लेंड किया गया है। हमारे पास में काफ़ी सारे सैंपल्स आते हैं, जब हम लोग देखते हैं अपीयरेंस देखते ही पता चल जाता है कि ये क्वालिफाइड ब्लेंडर के द्वारा ब्लेंड किया गया है कि अनक्वालिफाइड ब्लेंडर के द्वारा, क्योंकि अनक्वालिफाइड ब्लेंडर की एक पहचान है कि वो या तो सबसे बड़ा लीफ साइज़ लेंगे यानी वीओपी, और उसके बाद डायरेक्ट सबसे नीचे वाला लीफ साइज़ अप्लाई कर देंगे, यानी कि डस्ट अप्लाई कर देते हैं। बहुत से ब्लेंड भी हमें देखने को मिलता है, पूरे बाहर से हमारे पास में जो है टेस्टिंग के लिए जो है ब्लेंड्स आते रहते हैं, हम लोग उसकी टेस्टिंग करके उसका रिपोर्ट्स वगैरह उन्हें प्रोवाइड करते हैं।
तो दोस्तों ये जो ब्लेंड है इसमें देखिए बहुत ही एक्सेप्टेबल ब्लेंड है, जो अपीयरेंस है बहुत ही एक्सेप्टेबल है, अट्रैक्टिव है, आप देख सकते हैं। और इसमें वो सारी विशेषताएं हैं जो एक टी स्टॉल ओनर को चाहिए। इसके अंदर देखिए आपको जो है जल्दी इसके अंदर कलर पकड़ता है, रेडिश कलर आता है, थोड़ा कड़कनेस भी है इसके अंदर और टेस्ट भी बहुत ही शानदार है इसका। अगर आप इस ब्लेंड के साथ अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं, करना चाहते हैं, अगर आपका आपके सेगमेंट में आपका टारगेट कस्टमर है कि आपका जो है टी स्टॉल टारगेट कस्टमर है, तो आप जो है इस ब्लेंड को आप मंगा सकते हैं। आप इसके सैंपल पैक भी मंगा सकते हैं। हमारे सैंपल पैक में आपको इस ब्लेंड के अलावा नौ तरीके के और ब्लेंड मिलेंगे। टोटल दस तरीके के आपको ब्लेंड के सैंपल्स मिलते हैं, जिसमें आपको tea stall, hotel special, sweet home, regular tea, premium tea, gold tea, Kisan tea, ये मसाला टी, ये सब ब्लेंड के आपको सैंपल्स मिलते हैं। उसके अलावा आपको ग्रेड्स के सैंपल्स मिलते हैं, ग्रीन टी, ब्लैक टी भी आपको सैंपल पैक के अंदर मिलती है। तो आप पहले सैंपल्स मंगाइए, चेक कीजिए, इसकी क्वालिटी को अच्छे से परखिए कि जो हम लोग अभी वीडियो में डिस्कशन कर रहे हैं क्या वो सारी क्वालिटियाँ उसके अंदर हैं या नहीं हैं। तो आप जो सैंपल पैक मंगा कर आप इसे अच्छे से परख कर अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। और अगर आप कोर्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, पार्टिसिपेंट करना बनना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आप जो है नीचे के दिए गए नंबर पर आप फ़ोन लगाकर अपनी सीट बुक कर लीजिए। उसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स हम लोग कवर कर रहे हैं, जैसे कि पूरा टी इंट्रोडक्शन, उसके अंदर सभी प्रकार की चाय हम लोग कवर कर रहे हैं, चाहे वो सी टी सी हो, ऑर्थोडॉक्स हो, आपका जो है स्पेशलिटी टी हो, वाइट टी हो, ओलोंग हो, पुअर टी हो, येलो टी हो, सारी चाय हम लोग उसके अंदर कवर कर रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारी स्पेशलिटी टी जैसे जैस्मिन टी, रोज़ टी, कश्मीरी कहवा, ये सब चाय हम लोग वहाँ कवर कर रहे हैं, मिंट टी, लेमन टी और इसके अलावा भी बहुत कुछ दोस्तों। अगर आप अपना स्टार्टअप को शुरू करना चाहते हैं तो वो टॉपिक भी हम लोग पूरा कवर कर रहे हैं कि एक स्टार्टअप को शुरू करने के लिए चाय के बिजनेस में क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है, वो सारे टॉपिक्स हम लोग उसके अंदर कवर कर रहे हैं। तो आप देर मत कीजिए और इस मौके को अपने हाथ से मत जाने दीजिएगा। तीन दिन में आपके पूरे क्वेश्चंस, पूरी क्वेरीज हम लोग सॉल्व कर रहे हैं उस <laughs> ट्रेनिंग के माध्यम से। आप जो है बिल्कुल भी देर मत कीजिए दोस्तों, नीचे दिए गए नंबर पर तुरंत फ़ोन लगाएं और जो है अपना टिकट बुक कीजिए और जो है आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस कोर्स के अंदर। और सर्टिफिकेट भी आपको प्रोवाइड किया जाता है हमारे द्वारा इस कोर्स में। और जो लोग हमको पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से, तो उनके लिए मैं बताना चाहूँगा, मैं हूं Mukesh Bishnoi, founder and CEO of Zircon tea company. और जरकन टी कंपनी का हेड ऑफिस जो है वो हरियाणा फतेहाबाद में है और जो वेयर हाउस है वो सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल में है। जी हाँ दोस्तों, सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट के अंदर है सिलीगुड़ी, जहाँ की चाय, दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट की जो चाय है दोस्तों वर्ल्ड फेमस है, जो अपनी क्वालिटी और अपने अरोमा के लिए, जो क्वालिटी के लिए पूरे विश्व में जानी जाती है वो चाय, वहीं पर हमारा वेयर हाउस है। क्योंकि उसके जो दार्जिलिंग टी है उसके अंदर जो है मैस्केटल फ्लेवर आता है, वो अपने अरोमा और अपनी फ्लेवर के कारण विश्व प्रसिद्ध है।
वहीं पर हमारा जो है वेयर हाउस है। अगर आप विजिट करना चाहते हैं तो आप हमारे हरियाणा हेड ऑफिस में भी आ सकते हैं और अभी मैं हमारे सिलीगुड़ी वेयर हाउस वाले ऑफिस में हूँ। अगर आप यहाँ पे आना चाहते हैं तब भी वेलकम है, आप आइए, मोस्ट वेलकम। और आप जो है यहाँ पे आकर भी जो है बिज़नेस को अच्छे से समझ सकते हैं और अपना जो है बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो में फिर से हाजिर होंगे। आज हम लोग डिस्कशन किया टी स्टॉल ब्लेंड के बारे में और जो है आपको एक इन्फॉर्मेशन दी हमने अपना जो टी ट्रेनिंग कोर्स जो अभी चालू हो रहा है उसके बारे में। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो में फिर से हाजिर होंगे एक नई अपडेट के साथ में, एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। तब तक के लिए इजाज़त, नमस्कार।